नफिसिंग राठी हत्याकान में एफ आई आर में राजनीतिक शड़यंत्र का दावा किया गया है बिजले 6-7 मेने से बार बार इन पुटा रहा था, CID का भी था, लोकल पुलिस का भी था, कि वही आपके उपर हमला हो सकता है, साफ़ दान रही है तो सवाल उठता है कि आखिर किसके इशारे पर हुआ ये पॉलिटिकल मुडर नफे सिंगराठी हतिया कांड में पूर विधायक नरेश कौशिक समेत साथ लोगों के खिलाफ नामजद और कुछ अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है ये फाई आर नफे सिंगराठी की गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर और उनके भांजे राकेश उर्फ संजय ने कराई है जिसका दावा है कि हमलावरों ने उन पर हमला किया जब रेलवे फाटक बन था लेकिन इस हमला करने से पहले बदमाशों ने शोर मचाते हुए कुछ बाते कहीं थी और धमकियां दी थी जिससे पता चलता है कि इस पूरी घटना के पीछे राजनीतिक साजिश है सामाजिक स्थान पे हर बार ये का गया कि हमें सुरक्षा दे दीजिए हमारी जान को खत्रा है लेकिन चुकि हम दूसरी पार्टी के हैं और विरोधी पार्टी के नाते सिर्फ द्वेश बावना के चलते वो चाहते थे कि हमारा नुकसान हो इसलिए उन्होंने हमारे साथ ये होने दिया हमला उन्होंने राकेश दे कहा कि तुझे जिन्दा चोड़ रहा हूं ताकि अपने घर वालों को बता देना इसी बात को लेकर अब हंगामा बर्पार अंतिम संसकार कब होगा आप जब इनकी गिरफतारी हो जाएगी और पुलिस प्रशाशन खाना पूरती ना करने के बजाए आप इसी से अंदाजा लगा लो कि रात तक पुलिस वाले सिर्फ ये चाह रहे थे कि ये मामला आरेफ के पास चला जाए ताकि पुलिस प्रशाशनों कारवाई ना करना पड़े उठंडे बस्ते में मामला चला जाए लेकिन बड़ी शरम की बात है जिस आदमी ने लगबग सारी उमर बादरुगड के लिए पनी आवाज उठाई आज उसी आदमी की आवाज को दबाने के लिए उपर से निचे तक की सरकारेटी चोड़े का जोड़ लगा एस अत्यकांड में साथ लोगों के नाम आरोब दर्ज किये गए हैं जिसमें एक पूर विधायक है लेकिन उसी F.I.R. में एक और बात का जिकर है जिस पर गौर करना जरूरी है चश्मदीद के मताबिक मेरी ड्राइवर किर्की के पास आकर वो मुझसे बोलते हैं तुझे जिन्दा छोड़ा हूँ जाकर इनके घर को बता देना नरेश कौशिक, कर्मवीर राठी, रमेश राठी, सतीश राठी, गौरो राठी, राहुल और कमल के खिलाफ कभी भी अदालत में गए तो पूरे परिवार को मार दिया जाएगा यानि नफे सिंग्राठी ने नरेश कौशिक और उनके बाकी साथियों के खिलाफ किसी मामले में कोट में गवाही दी, जिसकी वज़ा से उनकी दुश्मनी यहां तक पहुंची इस अत्याकांड में अब तक जो सुराग और सबूत सामने आए हैं उसे देखकर इसे कॉंट्राट किलिंग भी कहा जा सकता है और इसमें पंजाब और हरियाणा के कुछ गैंग शामिल हो सकते हैं, पुलिस को इस बात का शक भी है हुआ है